अपने परिवार के साथ एक अच्छा जीवनिया अपन कर पाएं आज हम आपको मदु मक्खी के चत्ते जुड़ा एक बहुत सरल टोट के पताने जा रहे हैं यह करने से आपके पास इतना धना आएगा इतना धना आएगा चारो दिसाओं से कि आपको पता नहीं चलेगा कहां से आ रहा है और कितना आ रहा है जी हाँ लेकिन जिससे पहले हम आगे बढ़े हम आपसे कहना चाहेंगे यह पहली बार हमारे चैनल चमकती किसमत पर आएं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें कमेंट करें और जाल स्यादा लोगों को सेयर करें जिसे जिनको भी उपायों की जरूवत है वह भी इनका लाब उठा सकें अगर आपको लेकिर वह पेड़ पर होना चाहिए तब ही यह नहीं कि कहीं गिरा हुआ है और आपको मिल गया तो उपाया आप नहीं कर सकते तो आपको पेड़ पे लगा जाए जहां मधु मक्ही अब ना हो छोड़के जा चुकी हो तो आप उकरना यह है कि पहले तो आप उसको प्रणाम कर लें यहाद जोड के उसके बाद आप उसे उताल लें उतार के लाने का उससे अपने घर में लिया और गंगा जल चिड़क क एक दिन के लिए अपने मंदिर में रख दें उसके बाद दोस्तो आपको एक चांदी का तावीज बनाना है उसमें उसका छोटा सा टुकड़ा मधु मक्ही की चट्ते का जो है डाल देना है उसके तावीज को बंद कर देना है और फिर आप उसे अपने गले में पहन लें अ बंद कर देना है और उसके बाद आपको उसे पूजद घर में रखे रहने है आप देखेंगे दोस्तों आपके इतने मार खुलने लगेंगे धनाने की कि आपको खुद को विष्वास नहीं होगा ऐसा लगेगा जैसे आप कोई सफना देख रहें लेकिन यह सफना नहीं कि यह उपाए यह उपाए है और यह है बिहुत कारगर है लेकिन याद रखिए यह उपाए भी आप किसी को बताएं ना कि आप इसकी आप इसकी पूजा करते हैं इसकी भी करते रहें आप देखेंगे आपके पास धन बना रहेगा नएने रास्ते खुलेंगे और आपके जीवन इतना खुशियों से भड़ जाएगा कि आपने कभी सपने में में नी सोचा होगा आप अपने कर्म करते रहेगे को कर्मी प्रदान है बाकी फल भगवन मातरानी को देना है जो आपको निश्चित रूप से मिलेगा जब आप कर्म करेंगे और यह उपाय करेंगे अगर आपको हमारी वीडियो में दीगे जनका यह अच्छी लगी हो दोस्तों तो हमारी चैनल चमकती किसमें तो सब्सक्राइब करें धन्यवाद